आज हम रेक्शन करने वाले है असल काम या बेक्या है यह वीडियो है बायन है डॉक्टर इसरार एहमत का तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं यह वीडियो भी है मेसेज़ेश किया गया था और मेरी खाल से यह भी बहुत बड़े स्कॉलर है इसलाम के मतलब इनको बहुत जानकार एह इसलाम की तो चला वीडियो शुरू करते हैं हमारे जहनों में जो मेयाराथ बैठी हुए है वो क्या है काम्याबी पैसे से है काम्याबी जाहिदाद से है काम्याबी कारोबार से है काम्याबी शुहरत से है काम्याबी इक्तिदार से है यह मेयाराथ है जो जतना दौनत मंद उतना काम्याब जो जितना मशूर उतना कामियाब जो जितना पॉपुलर उतना कामियाब जो हकुमत पर पहुँच गया कामियाब जिसने बगा कारोबार जमा लिया कामियाब जिसने बहुत जाइदाद बना ली कामियाब यही है असल में सारी बिस्की गाट जो तसमुर काम्याबी का होगा उसी के मताबिक आपके भागदौड़ होगी उसी के लिए जिद्दो जहुद होगी उसी के लिए तवानाईया सर्फ होगी उसी के लिए दिन रात की मुशक्क्त होगी ये है असल शेह जिसकी यहां नफी हो रही है काम्याबी दौनत से नहीं काम्याबी शौरत से नहीं काम्याबी इक्तिदार और ताकत और हकुमत से नहीं बलके काम्याबी है इमान से आमल सालिश से तवासिब इलहक से तवासिब सालिश से आप गोर कीजिए इस नुक्ते नजर का इस एक्टिचूट का अब आपका नतीजा क्या निकला अगर तो दौलत से काम्याबी होती तो कारून बहुत काम्याब था अगर हकूमत से काम्याबी होती तो फिरौन और रबूत बहुत काम्याब थे काम्याबी इन से नहीं है कौम्याबी इन्सान दौनत में कारून की दौनत तक पहुंच जाए और दुनिया में दबदबा और इस्तिदार और सल्टनत और हकूमत के एतिबार से वो नम्रूद और फिरौन का मकाम हासिल कर ले वो नाकाम है, खाइब है, खासिद है, बर्माद है और अबुजर गिफारी काम्याब है, चाहे उनके पास कुछ नहीं था जोपड़ी तक नहीं थी, कोई घर नहीं था खुदूर ने फरमाया है, अल्ला की कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो किसी महफिल में दाना चाहें तो उन्हें इजाज़त न मिले जो कहीं अगर रिष्टा करना चाहें, कोई उनसे रिष्टा करने को तेयार का कहीं कोई सफारिश करना चाहें, तो उनकी कोई बात ही न सुने लेकिन अल्ला किहां उनका वो मकाम है कि अगर भूले से भी किसी बात पर किसी बात पर किसम खा बैठते हैं ना उनके किसम की लाज रखता है ये है फर्क ये जान लीजिए अच्छी तरह इस बात का मान लेना आसान इस पर सुभानल्ला कहना आसान लेकिन इसके मताबिक आपके अपने जहन का बदल जाना बहुत मुश्किल इसलिए कि हम मतासिर होते हैं अपने माहौल से वो बड़ा मह है देखकर एक दफ़ा जुझरी आती है तो बड़ी सी बीस फुट लंबी कार सन्नाटे के साथ आपके पास से गुझर गई एक दफ़ा आसाब के अंदर इस्तियार्श होता है महसूस होता है बड़े ये नसीबे वाले लोग है बड़े फुश नसीब बड़े कामयाब हाला बड़े देखिए पुरान मजीद में बारहा आपने के अलाएक हमुल मुफलिहून ये है लोग कामयाब होने वाले आज ये आपने नमाज में वो आयात सुनी या आयुह लजीना मनुर्कवू वस्जुदू वाबदू रबकुम वफ़णू खेर लाल्लकुम तुफलिहून आपने रब की परस्तिश और बंदगी करो और अच्छे काम करो ताके तुम कामयाब हो जाओ तो कामयाबी किन चीजों से है ये है सबसे बड़ा सबक ये हमारे दिल में अगर बात बैठ जाए ठुक जाए तो जिन्दगी बदल जाएगी सुब हो शाम बदल जाएंगे नक् जाल नहायत गेर एहम नदर आएगी जैसे कि हुदूर की हदीस है माली वलिद दुनिया मुझे तुमारी इस दुनिया से चासरोकार है इन्नमा मसली कराके मिन इस्तदल तहत शजरतिं सुमराहा फटर कहा मेरी मिसाल तो उस सवार किसी है जो थोड़ी देर के लिए एक दरख से मस्तकिल तालुक उसका नहीं है वो उसका घर नहीं वो उसकी मंजिल नहीं है इसी तरह ये दुनिया मेरा घर नहीं है अब देखिए हम कहते हैं इन्ना लिल्लाह वाइना इलह राजिरू हम तो मसाफिर हैं हम लाग के पास से आया ये लाग की तरफ हमें लौट जाना है जबकि ये आयत हमारे जहनों के अंदर बैट गई हो ये है असल बात जो मैंने अर्स किया था कि मैं बताओंगा सहाबा क्यों एक दूसरे को याद दिलाते थे इसलिए कि देखिए जैसे बरफ बारी अगर हो रही हो आप बाहर निकलेंगे तो बरफ आपके कपड़ों पर जम जाती है लो तो आप जटकते हैं कपड़ों को ताकि बरफ हट जाए हमारे इमान पर इस दुनिया में रहते हुए जब हम मतासिर होतें बाहौल से तो गर्दा आ जाता है बरफ पड़ जाती है उसको जटकते रहने की जरूवत है और वो जटकने की बेहतरीन और मुऩर्थ तरीन शकल यही है के याद रखो कामयाबी इन चीजों से नही है चमक दमक जो है दुनिया की यह सारी चमक दमक जो तुमें रिजहा रही है जो तुमें अपने अंदर गुम किये हुए है ये लफ़ गुम पर इक्पाल का वो शेर याद आ गया कि काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है और मौमिन की ये पहचान के गुम उसमें है आफाक तुम गुम नहों कर रह जाओ इसमें मभूद नहों कर रह जाओ मरूब नहों कर रह जाओ दुनिया ही के महब्बत तुमारे उपर डेले ना डाल दे तुमारे दिनों के उपर मसल्ट नहों जाए लहादा ताजा करते रहा करो फिर याद कर लो फिर ताजा कर लो अपने इस यकीन को के कामयाबी दौलत से नहीं, कामयाबी सर्वत से नहीं, कामयाबी अक्तिदार से नहीं, कामयाबी शोहरत से नहीं, कामयाबी जाएदाद से नहीं, कामयाबी है इमान से, कामयाबी है अमल साले से, कामयाबी है तवासिब नहीं, कामयाबी है तवासिब सब्स तो मेरे खाल से काम यावी पेशा नहीं है हमारे स्टेट नहीं हमारी जायदत नहीं है जितना हमने कमाया हो कामयाभी नहीं उसे कह सकते कामयाभी इमान को कह सकते कामयाभी इमान मतलब क्या बोलते उसे अपना सच बोलने का सच बोलने के हमारी जो आदत होती नियत को बोल सकते है इमान तो इसे कामयाभी कहते किसी को फाइदा हो किसी का अच्छा हो जाए तो इसे भी कामयाभी कह सकते हैं कि अच्छी नियत से एच्छे एच्छे काम किये गरीबों को फाइदा हुआ जैसे कि पहले लोग करती थे रहने के लिए घर भी ने हो तता काने के लिए रूटी भी ने हो फिर भी वह कामयाभ थे क्योंकि उनका इमान नियत अच्छी थी तो यह बहुत अच्छे वीडियो था मुझे बहुत अच्छा लगा सिर्फ कुछ-कुछ वर्ड्स नहीं समझ में बाकि तो बहुत अच्छा वीडियो तो लेकिन इसका एर्थ क्या था उसका तात पर यह असली क्या था यह तो अच्छा था अच्छा था क्योंकि आपको तो 100% समझ में आ गया हुए हमारा रेक्शन आपको के सम्में लगा यह कमेंट में बताई है हमारी चैनल को सब्सक्रा प्रेपी